नमस्कार, आप सभी का LEARNING HARYANA आपके अपने यूट्यूब चैनल LEARNING HARYANA में स्वागत है। आज पढ़ेंगे mahendergarh जिला एक नज़र में। अगर स्थापना की बात की जाए तो स्थापना इसकी कब हुई थी? 1 नवंबर 1966 को। वे जब 7 जिले बने थे उनमें से एक जिला जो ट्रिक हमने पढ़ाई है घर जेके में, यानी mahendargarh, गुरुग्राम, अंबाला, करनाल, जींद, हिसार और रोहतक, ये 7 जिले थे। और क्षेत्रफल की बात की जाए तो 1899 वर्ग किलोमीटर है इसका। मुख्यालय एक ऐसा जिला है जिसका मुख्यालय कहाँ है? नारनौल में। एकमात्र ऐसा जिला जिसका मुख्यालय खुद डिस्ट्रिक्ट में न होकर, खुद जिले में न होकर कहाँ है? नारनौल में। ज़्यादातर सारा इसका जो सार्व सेक्रेटरीट का काम है या जो भी सरकारी काम है वो कहाँ होता है? नारनौल में। मंडल की बात की जाए तो किस मंडल के अंतर्गत आता है ये? गुरुग्राम के अंतर्गत। और लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो ये लोकसभा mahendargarh भिवानी, भिवानी mahendargarh जो लोकसभा है, एमपी की बात की जाए तो मिस्टर धर्मवीर सिंह तालू वाले यहाँ बीजेपी के हैं, जो पहले कांग्रेस में होते थे, कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आ गए हैं और यहाँ के एमपी हैं। तहसील की अगर बात की जाए तो यहाँ पर कौन-कौन सी तहसील रहेगी? तहसील नंबर 1, तहसील की बात की जाए mahendargarh, नारनौल, नांगल चौधरी, अटेली, कनीना। कौन-कौन सी है? नंबर 1 mahendargarh, mahendargarh ये तो ऐसे ही बता रखी, mahendargarh, नारनौल, नांगल चौधरी, अटेली, कनीना। साक्षरता दर की बात की जाए तो यहाँ पे कितनी है? 79% कितनी है? 79। प्राचीन नाम की बात की जाए तो कानोड़, पुराने या उपनाम, एक तो है कानोड़, दूसरा है खनिजों का शहर। कौन कौन से उपनाम है इसके? कानोड़ और खनिजों का शहर किस डिस्ट्रिक्ट को कहा जाता है? हरियाणा के mahendargarh को। mahendargarh के आसपास गांव का जो आरंभ किसने करवाया था? अजमेर के शासक और पृथ्वीराज चौहान के काल में हुआ। जो mahendargarh के आसपास गांव है उनका जो शुरुआत है अजमेर के शासक और पृथ्वीराज चौहान के काल में हुआ था। अगर बात की जाए कानोड़िया ब्राह्मणों द्वारा आबाद किए जाने के बाद, जो कौन थे, इसका नाम भी उन पे आता है, क्राम-, कानोड़िया ब्राह्मणों द्वारा आबाद किए जाने के बाद mahendargarh पहले कानोड़ के नाम से जाना जाता था। और एक ये भी मानना है कि यह भी माना जाता है कि mahendargarh को बाबर के सेवक मलिक महमूद खान ने बसाया था। किसने बसाया था? मलिक महमूद खान ने बसाया था। और आगे बढ़ते हैं, ऐसा माना जाता है, एक कथा और है, पटियाला के शासक ने अपने पुत्र मोहिंदर सिंह के नाम पर, कौन है? अपने पुत्र मोहिंदर सिंह के नाम पर इसका नामकरण क्या किया? mahendargarh। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ, यह ऐसा जिला है जिसका मुख्यालय mahendargarh न होकर नारनौल में है। नारमोल, नारनौल सॉरी, बीरबल नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। किसके नाम से है? बीरबल नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। हरियाणा में अरावली मैदान का सबसे ऊंचा भाग किस जगह पे है? कुलताजपुर नारनौल में है। कहाँ पर है? जो कि कितना है? छह सौ बावन मीटर ऊंचा है। यह ढोसी की पहाड़ी कहलाती है। कौन सी पहाड़ी कहलाती है? ढोसी की पहाड़ी कहलाती है। कौन सी कहलाती है? ढोसी की पहाड़ी, जहाँ पे चमन ऋषि ने क्या की थी? तपस्या की थी। सत्रहवीं शताब्दी में मराठा राज्य तात्या टोपे ने यहाँ एक किले का निर्माण करवाया। किसने करवाया? तात्या टोपे ने एक किले का क्या करवाया? निर्माण। अब mahendargarh के खनिज, नंबर एक चूना मिलता है, चूना स्लेट का पत्थर, लोहा क्वार्ट्ज, क्या मिलता है? लोहा क्वार्ट्ज। आगे बढ़े एक बार, मार्बल, कांच बालू, मार्बल, ताम्र अयस्क, और इसके अलावा हम्म, ताम्र अयस्क मैग्नीज। mahendargarh जिले को हरियाणा की, हरियाणा की क्या बोलते हैं? खनिज संपदा का भंडार कहा जाता है। खनिज संपदा का भंडार किस जिले को कहा जाता है? mahendargarh को। किसको? mahendargarh को। हरियाणा में संगमरमर मुख्यतः mahendargarh जिले में ही मिलता है। कहाँ मिलता है? mahendargarh जिले में संगमरमर मार्बल। माधोगढ़ का किला कौन सा है? माधोगढ़ का किला, इसका निर्माण राजस्थान के शासक सवाई माधोपुर के नाम से, सवाई माधोपुर जगह है जो माधो सिंह ने करवाया था। किसने करवाया था? माधो, माधो सिंह शासक ने। इब्राहिम खान का मकबरा, इब्राहिम खान का मकबरा कहाँ रहेगा? नारनौल में। इस मकबरे का निर्माण प्रसिद्ध सम्राट शेरशाह सूरी ने अपने दादा इब्राहिम खान की याद में बनवाया। किसकी याद में बनवाया? अपने दादा इब्राहिम खान की याद में। एक यहाँ की मशहूर राय मुकुंद दास का छत्ता, इसका निर्माण कब हुआ? शाहजहां के शासनकाल में हुआ। नारनौल के दीवान मुकुंद दास ने यह करवाया। इसे बीरबल का छत्ता भी कहा जाता है। बीरबल का महल, रंग महल पूछा जाए वो तो कहाँ रहेगा? बुढ़िया यमुनानगर के अंदर। और बीरबल का छत्ता कहाँ रहेगा? नारनौल में। नेक्स्ट है विलायत का मकबरा। विलायत का मकबरा किसने बनवाया? यह मकबरा फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में बनाया गया। किसके शासनकाल में? फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में। नेक्स्ट पढ़ते हैं शाह कुली खान का मकबरा नारनौल में। ठीक है, एक यहाँ की मशहूर चीज़ है मिर्जा अली खां की बावड़ी। क्या है? मिर्जा अली खां की बावड़ी। बावड़ियों का शहर पूछा जाए तो नारनौल। एक यहाँ पर दरगाह है हमजा पीर दरगाह, ये भी कहाँ रहेगी? नारनौल में। कहाँ रहेगी? नारनौल में। डोसी तीर्थ, यह तीर्थ कुलताजपुर में स्थित है, में स्थित है MAHENDERGARH व राजस्थान की सीमा पर स्थित। इस पहाड़ी पर च्यवन ऋषि तपस्या किया करते करते हैं या करते थे, सॉरी। सोमवती अमावस्या को च्यवन ऋषि की याद में यहाँ पर मेला लगता है। भागवत के अनुसार इस तीर्थ को का संबंध द्वापर युग से है। किस युग से है? महाभारत काल से है। चामुंडा देवी एक मंदिर पड़ा था, पंचकुला में भी है और यहाँ पर भी है नारनौल में। पीर मंदिर जिसको भागोत, यह मंदिर कनीना दादरी मार्ग पर भागोत गांव में स्थित है। ठीक है, कनीना और दादरी मार्ग पर इस मंदिर का निर्माण इक्ष्वाकु वंश के राजा दिलीप सिंह ने करवाया था। किसने करवाया था? इक्ष्वाकु वंश के राजा दिलीप। इस मंदिर को जो ये रहता है, इस मंदिर को भागेश्वर नाम से जाना जाता, बाद में बागेश्वर से भागोत हो गया। नेक्स्ट है पीर गुंबद, इस इसे नारनौल के साइन बोर्ड के नाम से भी जाना जाता है। पुराने समय में यहाँ चार डाकू छिपा करते थे। नेक्स्ट है, इसलिए इसे चोर गुंबद कह, कहा जाने लगा। जल महल की बात की जाए, यह नारनौल में स्थित है। इसका निर्माण शाह कुली खान ने किया उन्नीस सौ इक्यावन में। कब किया? उन्नीस सौ इक्यावन में। गुरुद्वारा दशमेश कहाँ रहेगा? नारनौल में। गुरुद्वारा सिंह श्री गुरु सिंह सभा भी कहाँ रहेगी? नारनौल में। प्रसिद्ध व्यक्तियों की बात की जाए, बाबा रामदेव का जन्म गांव अली सैयदपुर यानी MAHENDERGARH में हुआ 25 दिसंबर 1965 को। और बात की जाए सतीश कौशिक जो MAHENDERGARH से हैं, हरियाणा की मशहूर फिल्म चंद्रावल में इन्हें संगीतकार का रोल किया था। शहीदी स्मारक कहाँ रहेगा? नसीबपुर जो नारनौल में है, अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों का शहीदी स्मारक स्थित है। अठारह सौ सत्तावन में नसीबपुर में राव तुलाराम और उनके भाई गोपाल राव कहाँ अंग्रेजों से भिड़े थे? अठारह सौ सत्तावन में नसीबपुर में ही राव तुलाराम अंग्रेजों से भिड़े थे। अगले यहाँ के प्रसिद्ध व्यक्ति है सुरेंद्र शर्मा, हास्य कवि, व्यंग करते हैं ज़्यादातर ये नांगल चौधरी से हैं। केंद्रीय केंद्रीय विश्वविद्यालय जयंतपाली के अंदर है। यह हरियाणा का पहला और एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय है हरियाणा के अंदर। mahendargarh जिला लाख की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? लाख की चूड़ियां सबसे ज़्यादा कहाँ मिलती है? mahendargarh के अंदर। नेक्स्ट पढ़ते हैं ऋषि मुनियों की बात की जाए यहाँ पर पिपलाद भागवत इनका क्या था स्थान और कहाँ रहेगा? mahendargarh के अंदर। च्यवन ऋषि ढोसी की पहाड़ियों पर तपस्या किया करते थे। एक ऋषि हुए यहाँ के उदलक, mahendargarh के स्याणा गांव में इनका क्या था? तपोस्थली थी। क्या थी? तपोस्थली। नेक्स्ट प्राचीन गणराज्य, प्राचीन अर्जुन गणराज्य की राजधानी कौन थी? mahendargarh। कौन होती थी? mahendargarh। नेक्स्ट है mahendargarh को, mahendargarh को हरियाणा की खनिजों की नगरी कहा जाता है। हरियाणा की खनिजों की नगरी किसे कहा जाता है? mahendargarh को। किसे? और चंद्रकूप तालाब कहाँ रहेगा? हरियाणा के mahendargarh जिले में। कहाँ रहेगा? mahendargarh जिले में। नारनौल में उत्तर भारत का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक पार्क स्थित है। क्या है? लॉजिस्टिक पार्क उत्तर भारत का सबसे बड़ा कहाँ रहेगा? नारनौल के अंदर। औद्योगिक रूप से राज्य का सबसे पिछड़ा हुआ जिला, यहाँ पर कोई उद्योग नहीं है। और एनएच की बात की जाए, एनएच भी यहाँ पर अभी कुछ निर्माण चलेगा, लेकिन पहले कोई भी एनएच नहीं था mahendargarh के अंदर। अगर विधायक की बात की जाए, यहाँ पर चार विधानसभा क्षेत्र है, mahendargarh, अटेली, नारनौल और नांगल चौधरी। तो mahendargarh से राव दान सिंह रहेंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। कौन रहेंगे? Rao Dan Singh, Indian National Congress. Ateli से बात की जाए सीताराम बीजेपी के, नारनौल से ओम प्रकाश यादव बीजेपी के रहेंगे और नांगल चौधरी से अभय सिंह, ये भी किसके रहेंगे? बीजेपी के। उपमंडल की बात की जाए mahendargarh, नारनौल, कनीना। कौन कौन है? mahendargarh, नारनौल, कनीना। तो यहाँ पर mahendargarh का जो आरटीओ नंबर रहेगा व्हीकल रजिस्ट्रेशन एच आर थर्टी फोर और एच आर ये है जो थर्टी फाइव, कितना है? एच आर थर्टी फाइव। कनीना का रहेगा एच आर एटी टू। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, LEARNING HARYANA को कमेंट करें। और आपके लगभग मैंने उन्नीस ज़िले कंप्लीट करा दिए हैं। आज किसी प्रॉब्लम से मैं बोर्ड पे नहीं आ पाया, इसलिए thanks for watching, have a nice day.